एक तरफ महाराष्ट्र में विधानसभा चुनावों की तारीखें पास आ रही हैं तो वहीं दूसरी तरफ चुनावी सरगर्मियों का असर भी सीधे तौर पर दिखाई दे रहा है। लेकिन सूत्रों के हवाले से खबर ऐसी निकलकर सामने आ रही है कि महाराष्ट्र में बीजेपी के साथ एक बार फिर खेला हो सकता है। इसकी पूरी उम्मीद है कि ऐसा बताया जा रहा है कि बीजेपी ये सपना सजा रही है कि इस बार अगर उनकी सरकार को बहुमत मिलता है तो सीएम बीजेपी पार्टी का ही होगा। और बीजेपी पार्टी के नामों में अगर सबसे आगे किसी का नाम आ रहा है तो वो है देवेंद्र फडणवीस। यानी एक बार सीधे तौर पर साफ हो गई है कि अगर बीजेपी पार्टी जीतती है तो भी अगले सीएम एकनाथ शिंदे नहीं होंगे और कहीं ना कहीं उन्हें भी इस बात का अंदाजा हो गया है, क्योंकि अभी जल्द ही अमित शाह ने अजीत पवार और एकनाथ शिंदे के सामने इस बात का खुलासा किया कि जिसके पास सबसे ज्यादा सीटें होंगी सीएम उन्हीं की पसंद का होगा। और ऐसे में ये बात बिल्कुल तय हो गई है कि अजीत पवार एकनाथ शिंदे की शिवसेना और बीजेपी में अगर जीत मिलती है तो सबसे ज्यादा सीटें बीजेपी को ही मिलेगी, क्योंकि सबसे ज्यादा सीटों पर वो ही चुनाव लड़ रही है। यानी इशारों ही इशारों में बीजेपी ने अपना प्लान तैयार कर लिया है। लेकिन इधर नवाब मलिक के बयान ने इस बात की तरफ फिर से इशारा कर दिया है कि बीजेपी का ये सपना इस बार भी सपना ही रह जाएगा। नवाब मलिक ने कहा कि महाराष्ट्र में अजीत पवार एक तरह से किंग मेकर हैं और वो कभी भी खेल कर सकते हैं। ऐसे में उनके इस बयान के बाद ही चर्चा इस बात की तेज हो गई है कि क्या तमाम बातों से अलग रुख अपनाते हुए अजीत पवार अंदर ही अंदर कोई बड़ा खेल करने की तैयारी में है, क्योंकि कुछ दिनों से मीडिया गलियारों में ये खबर काफी जोर शोर से चर्चा का विषय थी कि अजीत पवार एक बार फिर घर वापसी का रास्ता तलाश रहे हैं और कहीं ना कहीं अपने नरम बयानों से ऐसी कोशिश कर रहे हैं कि शरद पवार उन्हें वापस पार्टी में ले लें। हालांकि शरद पवार ने क्लियर कर दिया कि ऐसा कभी कुछ अब नहीं होगा। साथ ही इधर एमवीए पार्टी ने भी सीट बंटवारों में इस बात का विशेष ध्यान रखा कि इस बार सीट उन्हें ही दी जाए जो विश्वास पात्र हो, यानी किसी भी कीमत पर पार्टी छोड़कर ना जाने का दम रखते हों। लेकिन अगर अब अजीत पवार कोई बड़ा खेला कर देते हैं तो बीजेपी कैसे चारों खाने चित हो जाएगी, ये अपने आप में काफी बड़ी बात होगी। ऐसा इसलिए भी कहा जा रहा है क्योंकि बीजेपी की रजामंदी के बावजूद अजीत पवार ने कैसे बाबा सिद्दीकी के बेटे जिशान सिद्दीकी और नवाब मलिक की बेटी सना मलिक को टिकट दे दिया, ये अपने आप में काफी बड़ी बात है। क्योंकि जहां बीजेपी ने इन्हें लोगों के दाऊद से कनेक्शन की बात कहकर इन्हें टिकट न दिए जाने की बात दोहराई थी, तो वहीं इन्हें टिकट मिलने के बाद इनके लिए प्रचार न करने की भी कवायद कर दी थी। लेकिन बावजूद इसके अजीत की सेहत पर कोई असर नहीं पड़ा। ऐसे में पहली बार बीजेपी के किसी सहयोगी ने उसे ऐसे आंख दिखाने की कोशिश की है। नवाब मलिक की बातों ने कंफर्म कर दिया है कि अजीत अपने हिसाब से इस बार महाराष्ट्र का चुनाव तय करेंगे और जहां से उन्हें किंग मेकर की भूमिका में रखा जाएगा, उस राजनीतिक लाभ के लिए वो हर मौके को भुनाएंगे। अब इस बयान के बाद से ही जहां बीजेपी आला कमान की टेंशन बढ़ गई है, वहीं राजनीतिक जानकार इस ताक में हैं कि अब महाराष्ट्र की राजनीति आखिर क्या करवट लेती है। फिलहाल आपको इस पूरी खबर पर क्या लगता है हमें कमेंट में जरूर बताइएगा। ऐसी खबरों के लिए देखते रहिए हैशटैग भारत।